रामाय राम भद्राय राम चंद्राय वेद सेर गुनाथाय नाथाय श्री शीताय पते नमहा प्यारे मित्रों जैश्य राम जैमात दी मित्रों बात कर रहे हैं हम एकाजसी की एकाजसी के दिन हमको क्या-क्या नहीं करना चाहिए क्यों क्योंकि भूल कर भी यदि हम ये काम करते हैं तो हमको लाव नहीं बलकि हानी होगी इस दिन भगवानी विष्णु की पूजा की जाती है तो हमको भगवानी विष्णु की पूजा करनी चाहिए जब तप दान इत्यादि के द्वारा भगवान का हमको पूजन करना चाहिए दूसरी बात मित्रों हम आपको बताएं कि एका दसी के दिन चावल नहीं खाने चाहिए क्योंकि चावल खाने से मन चंचल होता है और प्रभु से बिमुख हो जाता है पहला कारण चावल हमको नहीं खाने चाहिए दूसरा कारण है पान, तंबाखु, जर्दा, सराब, इत्यादिये नसीली पदार्थों का सेवन हमको नहीं करना चाहिए अगर हम ऐसा करते हैं तो हमारा मन कदापी भी भगवान की और अग्रसर नहीं होगा और इसके बाद में मित्रों तीसरा दतून नहीं करना चाहिए क्योंकि पेण की डाली को तोड़ना नहीं चाहिए उंगली से या ब्रस से उस दिन दतून करना चाहिए एकाजसी की रात को सोना नहीं चाहिए, कीरतन करना चाहिए और कीर्टन करते समय ये नहीं कि आदी रात तक जगे और इसके बाद में सो गए चार बजे प्राते काल तक जगना चाहिए कीर्टन करना चाहिए नारायन नाम का ओम नमो भगवते वाशु देवाय इश्मंत्र का जग करना चाहिए मित्रों जागरन के नाम पर बहुत से लोग क्या करते हैं कि तास पत्ते खेलने लगते हैं कि मुझे पूरी रात जागरन करनी है वह तास खेलने लगते पत्ते खेलने लगते इस काम को भी नहीं करना चाहिए क्योंकि इस काम को यदियाब करते हैं तो परिवार पूरे के पूरे बरवाद हो जाते हैं अब देखिए महाभारत के अंदर इसी जुएं के कारण कितना बड़ा युद्ध हो गया था तो तास और पत्ते का भी परित्याग करना चाहिए ये कभी नहीं हमको खेलना चाहिए तो कभी नहीं खेलना चाहिए क्योंकि इससे सदयव हानियां होती हैं लाव कोई नहीं होते हैं मित्रों इसके साथ साथ क्रोध करने से मन असान तो होता है नकारात्मक विचार आपके मन में आते हैं मन स्थिर नहीं होता इसलिए क्रोध को भ परिवार विखरता है, इसलिए क्रोध नहीं करना चाहिए, एकाजसी के दिन उपवास करें या न करें परंतु ब्रह्म चरब्रत का पालन जरूर करना चाहिए मित्रों, चोरी नहीं करना चाहिए, चोरी करने से पूर्ण छीन हो जाता, यदि किसी की कोई वस्थु पड़ी है तो उसको पड़ी रहने दें उसको उठाएं नहीं उठाते हैं तो आपका जो पुन है ये पुन छिण हो जाएगा और आपको लाब की प्राप्ति नहीं होगी हिंसा नहीं करनी चाहिए पस्वों का बद नहीं करना चाहिए और नहीं पस्वों के मांस का भक्षण करना चाहिए ऐसा करने से भी हमको कोई लाब प्राप्त नहीं होता मन, वचन और कर्म से सदयों हित करना चाहिए दूसरे का कल्यान करना चाहिए अहिंसा परमो धर्मा इसी का पालन करते हुए चलना चाहिए जब ऐसा करेंगे तो व्रत का पूरा का पूरा फल हमको प्राप्त होगा फिर मिलते हैं एक नई वीडियों के साथ तब तक के लिए दीजिये इजाज़त, जयमा तादी, जयमा गुंजे